हेलो दोस्तो आज हम एक बहुत ही बहतरीन स्टॉक के बारे में डिसकस करने वाले हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं तो आप देख रहे हो perfect view of market और इस YouTube चैनल में आपको एक दिन पहले ही बता दिया जाता है कि कौन सा शेर का price increase या decrease होने वाला है जिससे आप अपना profit तो बुक कर ही सकते हो अगर loss है तो exit भी कर सकते हो और वो stock है दोस्तो मुंजल ओटो जैसे कि वीडियो स्टार्ट होते ही मैंने बोला कि हमारे YouTube चैनल में आपको एक दिन पहले बता दिया जाता कि कौन सा शेर का price increase या decrease होगा तभी तो दोस्तो सपोज मालीजे कि आपको जब पता चले या कि किसी stock का price increase होने वाला तब आप या 81 रुपीज में खरीदोगे तो आपको क्या मिलेगा पूरा profit मिलेगा ठीक है एक आराउंड डिटी के आसपस खरीदोगा मालेजे दोस्तों 85 रूपीज आ चुगा पूरा उपर से ला गया और आप खरीदोगे बढ़ने के बाद price increase होने के बाद अगर आप खरीदोगे तो आपको क्या मिलेगा कुछ भी नहीं मिलेगा उसी तरह यहां पर देख लिए दोस्तों मुझा लॉट्टे के बारे में यहां पर देख लिए आज 4 या 5 परसेंट से भी ज्यादा इसमें तेजी थी थी थोड़े बहुत decrease हुआ तो दोस्तों मेरे YouTube चैनल में आपको पहले नहीं बताया गया था यहां पर देख लिए दोस्तों मुझा लॉट्टो यहां देखे एट आवर्स पहले मैंने यह वीडियो अपलोड किया था ठीक है अभी तो फाइब ओक्लॉक हो रहा है मार्केट बंद हो चुका है एट आवर्स पहले मतलब कि दोस्तों मार्केट ओप करने वाले हैं वह भी आटो सेक्टर का है ठीक है तो यहां पर देखे आपके सामने नजर आ चुका होगा मंजुला आटो है दोस्तों यह स्टॉक का जो प्राइस होने वाला है अगर आप खरीदना चाहते हो तो बिल्कुल बेहिचक आप खरीच सकते हो दोस्तों ठीक है तो दोस्तों देखे मार्केट उपें होने में बहुत ज्याधा टाइम था आराउंड आफ एन आवर से पहले मैंने यह वीडियो बनाया और बताया कि आप लोगों को यह स्टॉक खरीद लेना चाहिए मजुला और करके मजुला आपको खरीद लेना चाहिए 44 के प्राइस पर अ हर एक चीज आपके सामने बस आपको देखना है और समझना है तो इस कंपनी को हमें अपने हाथ से नहीं जाना चाहिए अगर आप खरीदना चाहते हैं तो बेचक खरीदे दोस्तों ऐसे कंपनी को टिक है और यहां पर देख लिए तो यहां पर देखिए मैंने क्या वाला दोस्तों अगर खरीदना चाहते हो तो बेचक खरीदनी है आपको ऐसी कंपनी से हाथ नहीं निकालना चाहिए यहां देख लिए 44 का प्राइस था 826 था जब साड़े आट बचे मतलब 830 के आसपास मैंने यह वीडियो बनाया था और अभी का टाइम देख लिए जी दोस्तों 540 हो चुका है ठीक है और देखिए अभी जो है आपके समने 4% का जो है अपर सरकीट लगा 4% से भी जादे तो यह क्या था है तो यह हो गया दोस्तों मुझाल उटो जो मैंने अभी देखे नाइन आवर्स पहले अभी अप्लोड किया था मतलब मार्केट ओपिन होने के पहले तो यह आज का हुआ ठीक है और आज का आप देखते कल मैंने कौन से वीडियो बनाया था दोस्तों कल देखिए देखिए अच्छा से अच्छा बेनिफिट हो सकता अब मैं आपके सामने यह वीडियो देखे खुद प्ले करता हूं और देखिए आपको यहां पर कितना प्रॉफिट हुआ है सबसे पहले तुमें डिस्क्रिप्षिं बॉक्स में आपको डेट दिखा देना चाहता हूं यहां पर देख लिए डेट ठीक है तो मैंने वीडियो अपलोड किया था आज फाइफ ठीक है आज फाइफ ठीक है आपके सामने यहां रहा कर वीडियो क्वालिटी थोड़ा ठीक कर देता हूं क्वालिटी तो लाइक करके इंक्रेज किजेगा तो आप देख रहे हो परफिक्ट भी हो अफ मार्केट और इस है तो एक्जिट भी कर सकते हो तो वो कौन सा शेयर है दोस्तो मैं आप लोगे के सामने ला चुका हूं वो स्टॉक का नाम है इस बी आई मतलब कि दोस्तो स्टेट बैंक ओफ इंडिया यह दोस्तो आने वाले दिनों में आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट दे सकता है बहुत अच्छा का मतलब आप एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते हो दोस्तो तो देखे मैंने साब सब बोला कि आपको यह इतना अच्छा प्रॉफिट दे सकता है जो कि आप एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते हो और ये विडियो मैंने देखे साम को six o'clock बनाया था जो अभी के टाइम में फीर से मैं ये वडियो बना रहा हूँ ठीक है दोस्तो यहाँ पर देख लिजे अभी यहाँ पर देख लिजे दोस्तो और आज के डेट में आप देख लीजे कितना प्राइज है यह रहा आपके सामने स्टेट बैंक आफ इंडिया यहां पर देख सकते हैं दोस्तों 311 अब भी जो करिंड मार्केट प्राइज है और यह हाइस्ट मना था 313 तो ठीक है यह भी मैंने आपको क्या बला था कि जितना आप खरीद लो दोस्तों इसमें भी आपको अच्छा प्राफिट होगा तो यह भी देखें इसमें भी बिलोज 300 था अभी अब अब 300 हो गया तो यह मैं आपको बताना चाहता हूं कि बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो वीडियो बनाते हैं और यह कुछ-कुछ ऐसे वीडिय चैनल में आपको पहले बताया जा रहा कि क्या होने वाला तब तो आप खरीद पाईएगा सपोज यहां लिखा हुआ दोस्तों साप साप लिखा हूं मैं किसी यूटूब चैनल पर फोकस नहीं कर रहा हूं क्या लिखा हुआ बस मैं वह आपके साथ शेयर करना चाहता हूं यहां पर लिखा हुआ है कि yes bank 33% का उचाल मतलब उचाल मार चुका है दोस्तों तो अब इसमें बताया जा रहा है कि क्या यह जो bounce back लिया है उस पर हमें विश्वास करना चाहिए दोस्तों अब जिनको खरीदना था वो तो नहीं खरीद पाई जिनको profit होना था वो तो नहीं बता सकते थे बाजी तो अप लट चुका है मतलब जिस शेयर का price बढ़ना रहता है देखिए actual होता क्या हमें किसी भी stock को कब खरीदना चाहिए जब वो low में रहे तो ठीक है बेचना कब चाहिए जब वो high में रहे तो ठीक है मैंने क्या किया state bank of India below 300 था मतलब कि वो red में था और यहां पर क्या बताया चाहिए यह 11% की तेजी है मतलब यह अप हो गया जब यह higher price बोल रहे है खरीदने के लिए तो बस यही difference है कि मैंने यह जो video बनाया था यह video में मैंने आपको पहले बोला खरीदने के लिए ठीक है अभी यह जो time है यह time में आप खरीद लो time कब था अगर आज के डेट में मैं वीडियो बनाऊं कि यहां पर देख सकते हैं दोस्तो मुंजाल आटो में है देखे 4% के तेजी है यह अच्छा stock है इसको खरीद लो यह बाजी पलट सकता है क्या बाजी पलट सकता है पहले पलट चुका है तो अगर आप चाहते हैं कि एक दिन प यहां पर आइकोन आ जाएगा आपके सामने यहां पर चलिक के जिए कि ऑउडिम यह मैं आपको अपने यूटुप का दिखा रहा हों कि आप यहां पर जाकर आप के साथ यहां पर देखके यहां पर देखेए यह दोणु स्टॉक में अच्छा खास अठेज्ट आपपका खुल जाएगा इतना लंबात तेजी है अतना लाइफ मे चलना मुझकिल रहा जितना आपको अच्छा प्रॉफित दे रहा है तो यह आपके सामने है ठीक है नोसिल में भी लिए अच्छा प्रॉफित है आरिती इन्डेस्टी में प्र census यहिं script मैं olduğu तो यहाыт तो देखे मैंने आपको प्लेटफॉर्म दिखा दिया यहाँ पर अब सारे देखे कोटक महिंदर में डारेक्ट हंड्रीड पॉइंट का प्रॉफिट भाई अब क्या चाहिए अगर आपने एक हजर कॉंटिटी भी खरीता होगा तो लाक रुपया तो बस आपकी सामने ही आ ग रखते हैं और यह देखे आपके नजर में एक दोस्तों यहाँ पर एक वीडियो आया है मैंने बोला है मात्र 5,000 रुपया लगा दो करोड़ पती बन जाओगे यह वीडियो देख लो आपका आंक जो है ना मतलब रॉसनी अलग टाइप की रॉसनी निकले कि अगर आप एक अच्छा इनवेस्टमेंट करना है इस से फि si si करके आपको एक अच्छा जो है विल्थ क्रिएक करना है तो आप हमारे सा हूं साथ जुड़ सकते हो दोस्तों तो यह पेयड चुरिस है ठीक है तो जिनको पेट सर्वीस लेना है वो कॉंटाइक कर सकते है एक चिज में और ब आपका नम्बर इस नम्बर पे मिसेज कर सकते हो. उसके बाद ये जो नम्बर,